तो हैलो गाइस कैसे हो तो आज हम खेलने जारें इंडियन बाइक डाइविंग 3D तो आज की सवाली वीडियो में हम दुबार से मित को बच्टिया चन्फर्म करने वाले हैं तो इसलिए वीडियो को एंड तक देखना क्यूंकि वीडियो में ने काफे सारे अमेजिंग मित को पहले में ।क वह एक अगर चोटे वाले डाइनसोर के बैठेंगे तो हमें जॉंभी नहीं मारं पाइंगे तो ज़ले से हम एक डाइनवार को स्पॉन करते हैं 5050 के deem से इस्फ कूड से जल्ली से हम डाइनवार की ऑपर बैठते हो जैसे में डाइनसौर के उपर बैठ आ है तो यह Zack को मार नीपा रहे है पर डाइनोसर में से थोम्भी से कर रहा है तो अब यह जोंबी हमें हाथ बीने लगा सकते हैं और इनको मार भी सकते हैं और यह चोटा वाला डाइनसौर सच में काफी जादा बढ़ी है इसलिए वाला मित भी कन्फॉर्म होता है लगी कंफ दो मार ंची के फस्ट के लिकले इंड़ सकतें यह डाइन को तोड़ खरासaken पर और फरारी का खर्ण के कांब पीचे आजवा अब जोडâu यह टककर शुकता है सेड तो टूटा नहीं पर हमारी काल जरू तो इसलिए यह वाले मित भी कन्फॉर्म होता है मां नेक्स्ट मित ही है कि अगर हम होर्स जैट पेक इंदर एक सथ बैठेंगे तो हमारे करेक्टर एक अजीब सा पोज करने लग जाएगा तो इस वाले मित को ट्राई करते हैं तो मेरा करेक्टर बैठा है हमारा करेक्टर को योगा आसन कर रहा है पर हमारे करेक्टर ने एक अजीब सा बनाया है तो इसलिए वाले मित कन्फॉर्म होता है करेक्ट में दीए कि अगर हम डाइनसौर पे श्टिकी बॉम लगा के आरपीजी से मारेंगे तो डाइनसौर एक ही शौट में मर जाएगा आरपीजी इस वाले मित को ट्राई करते हैं तो मैंने इंफरनाइट हैल्थ को भी एक्टिवेट कर दिया है डाइनसौर के पास आने हमसार के आरपके यहीं वाले मित कंपॉर्म होता है कि अगर्म को आपको यह वाले वीडियो अच्छे लगए वीडियो को एक लाइक करना तो कमेंट करना मैं मिल तॉप से इस तरह के नाक्स्ट वीडियो में जबते के लिए बाइबाए